आज में आपके सामने मैस सब्जेक्ट जो कि एक कॉमन सब्जेक्ट है बट हर बच्चा इस चीज को लाइट लेकर ना लेकर बहुती ज्यादा स्यरसली है कि इस चीज को सब्सार में आज मैं आपके सामने इन ही सब आतों को डिसक्ट करना चाहा रहा हूं कि आप कैसे अपनी इस तरीके से आप एक अपनी पूंचे वर्किंग को चेंच करें किस तरीके से अपनी स्टैटिजी बनाए है कि जिस्से कि आपका जो CBST का तो उसी का solution में आपको आपको आप पताने जा रहा हूँ कि first of all, जो students मैस को लेके सोच रहे हैं कि that is a very typical subject, तो ये उनकी एक ब्रहम है because मैस में जो strong हो गया, वो he can do anything वो अपने आपको हर इक चीज़ में fast कर सकता पास्ट होने के बाद आप मैस करें, that is not a compulsory but अगर आप मैस कर रहे हैं, so then you can take anything in दूसरी बात, कि जब बात करते हैं लोग, मैस की तो सबसे पहले हमें एक अपनी एक planning साट करने चाहिए क्योंकि day by day हमारा जो बोर्ड का exam time period है वो हमारे near about आता चला जा रहा है तो obviously जो हमने 18 महिने में अपने आपको जो प्रिपेर किया तो possible ही नहीं है कि उसको हम लोग last day में उतना पूरा उसनी same time period को 8 months time period को we can control in whole 2 and a half months that is not a possible but उसके लिए better option यह है कि हम अपनी strategy change करें जो हमने पहले पढ़ लिया, अब उस पढ़ी हुई चीज को हम revision के time पे अपने को किस तरीके मैनेज करें तो वही tips को मैं आज आपके सामने शेर करना चाह रहा हूँ कि जिसको आप follow करके अपने score को 100 on 100 में convert कर सकते हैं firstly I want to discuss about this 100 on 100 as we know that 10th standard, 10th standard में आपकी जब पात करते हैं तो जिसमें 80 marks का तो सिफ question paper depend करता है and 20 marks internally होता है जो बच्चे के हाथ में खुद होता है और वो चाहे अगर वो 20 on 20 खुद score कर सकता है because इसमें उसके personal behavior count होता है notebook के marks count होते है and how is working in school as a student क्या उसके activity है, क्या उसका behavior है तो ये 20 marks का internally जो वो उसके हाथ में है वो जैसे चाहे वो जैसे उसको score कर सकता है but when we talk about 80 marks तो उस 80 marks के question paper को attempt करने के लिए simple सी एक बात है कि हमारे पास एक time management पुद दरूब चीज़ है जो tips में आता है सबसे पहले क्या चीज़ है time management कि हमारे पास जो time limitation है that is 3 hours only और उस 3 hours में हमें 30 questions के एक question paper को attempt करना है जो कि total 80 marks का तो we have to decide कि उसका time management की section में किस में कितना हमको अपना time spend करना है जैसे कि time management के बात आ गई और second अगर tips की बात करें कि अब revision की अगर बात कर रहे तो revision हम लोग एक दिन में दो दिन में पूरे book का नहीं कर सकते है that is a common change but अगर हम लोग अपने हर एक chapters के जो formula है या chapters सिर्फ लिटेट आपके जो theorems है उनको अगर हम लोग इसी एक अरफ copy में अगर एक separate इश्रम में mention कर ले तो last time में ये हमारे लिए revision के लिए बहुत एक अच्छा तरीका प्रूफ हो सकता है second इसके बाद आपके next tips की बात अगर करें कि जो questions हम लोग जब attempt करते हैं किसी exercise ये किसी book में जब particular chapter को हम लोग attempt करते हैं तो कोशिश करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा और हो सकते हैं उस exercise के each and every type के जितने भी question है सबको solve great because variation भी आपको मिलेगा plus आपके practice भी होगी और practice के साथ साथ आप जब उस जगए अपने आपको recall करेंगे और in case अगर आपको कोई problem create को रही है तो कोशिच करिए अपने उस problem का solution at a time on the spot ही ले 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 किसी भी तरीके से चाहिए वो अपने teacher से किसी भी अपने elders, भाई, बहन किसी भी reference से या आपने किसी friend circle से solution उस question का ज़रूर ले ले because आज के बाद अगर वो question आप तुबारा attempt करेंगे तो obvious सेफी जो उस समय आपके space mind में जितने भी आपके साथ problem आएंगी, वो next time repeat नहीं होगी, तो बेटर यह है कि वो solution आपका on the spot आपके साथ mind में permanent track और next time इस तरीके कि problem आपके सामने नहीं आएगी फिर बात करते हैं पॉमलेज और इस्टर की जो हम लोग पताई चुके discussion होई चुका, फिर जो बच्चों का जो प्रेजेंटेशन है लाज में चुके सीवेसी में मैंने अपना एक अच्छा का सा time spent किया, copy correction जब भी मैं copy correction करता हूँ 10th standard में तो I have seen a lot of types of problems, which is related from the experience क्या करते हैं वो कि उनको solution आता है, but they don't believe in overwriting they don't believe in cutting so just make an effort कि जो आपका correction वाला पार्ट है जो आपका right पार्ट है उसको कोशिच करिए कि इसमें किसी भी तरीके की overwriting, किसी भी तरीके की cutting, अगर हो रही हो तो उसको एक single dangle process से cut कर दे यह ज़रूरी नहीं है कि उसमें आप पहुँच ज़्यादा किसी तरीके का होच-पोच करें और in case अगर आपको कोई rough column करना rough working करनी है तो side में किसी भी एक place पे आप एक rough column drop कर सकके अपना एक rough portion के काम को complete कर सकते क्यों? बिकॉज अब इसी tips में अगर बात करें तो cleanness is makes some different between top score restraints and bottom score restraints because copy में correction के time पे teacher के इतना time नहीं रहता कि वो एक एक चीज के एक content को द्यान से पढ़ सके तो कोशिच करिए कि उसका आप लोग अपने आप में control लखे करें और रही बाद syllabus की syllabus को सबसे पहले आपको समझना चाहिए कि syllabus आपका क्या है चुकि 10th level है 10th level में only 15-16 chapters है that is enough for 10th standard लेकिन 15 chapters देखने में तो है लेकिन जब unit-wise अगर हम लोग इसको discrimination इसका अगर कर दें तो only first unit is that is belong from real numbers और इसकी containing total 6 marks की 2nd आपका option आता है Algebra Algebra में आपका कौन कौन से chapter count हो रहा है Polynomial Next one is AP Linear equation 2 variable and Coordinate equation These 4 chapters are containing total 20 marks तो ये 20 marks का आपका 2nd unit के इंटरनली आ रहा है After that जो 3rd unit किया कर बात करते है 3rd unit is related from coordinate geometry जो कि सिर्फ formula-based exercise chapters दोनों के उपर depend कर रहे हैं और वो भी आपका 6 marks के Coordinate is containing है तो हम लोगों easily उसमें marks capture कर सकते हैं फिर coordinate geometry के बात का जो portion है that is based on geometry Geometry जिसको बच्चे बहुत जादा problems समझते हैं कि बहुत जादा issues है theorems है proving है तो उसी के लिए जो हम उने अभी starting जासा हमने discuss किया कि starting में कि एक rust register जो कि आपके लिए fair का काम करेगा और जिसमें आपके different types of theorems जो कि आपके syllabus से conducted है including formula तो उसको आप एक अपनी copy में बना लेंगे तो represent time में यह geometry वाला portion आपको help करेगा और इस geometry के internally आपके दो chapter include हो जाएंगे और geometry में आपका geometry का portion जो है यह आपका तक्रीबन जो है 12 से 15 नंबर का after that technometry technometry is a major issue for students but that is totally based on formula एक simple सी चीज को सीख के हम लोग उसको आपके forward कर सकते हैं तो आपके दो chapter जो include हो रहे है that is exercise जो कि based on 8 chapter and the second one height and distance इस trigonometry में आपके जो ratios का जो हम लोग फॉर्मुलाइज लेके चलते हैं as well as we will work about height and distance that is only a common thing यह भी आपके तक्रीबन 12 marks से related करती हैं जो कि आपके content में 80 marks से पेपर में included हैं after trigonometry we have to take our two chapters which is related from a single unit that is mansuration area related to circle and the next one is surface area and volume और यह दोनो ही chapter आपके सिफ surface area, volume जो different kinds of formula mentioned है based on different types of formula, different types of figures तो यह दो chapters से containing आपके total 10 marks की है और easiest part of the flavors, intense standard in math subject that is only stats and probability इसमें हमको कुछ नहीं करना पर हमको बहुत कुछ करना because दो chapters complete करने के बाद हम 11 marks का score कर सकते हैं but यह 11 marks if we will not take it seriously then obviously फिर इस 11 marks को score करना भी हमारे लिए बहुत बड़ा challenge होगा तो अब अगर finally अगर बात करें कि जो 80 on 80 वाली बात है तो यह तो आपके एक समरी थी कि जो आप 80 on 80 के accordingly जो content unit wise marks के accordingly जो mention किये गए है तो just try to convert this 80 to achieve whole 80 because आप में ही से कोई करता है जो 80 on 80 लागता है और हमारा पूरा effort है कि आप में से एक ना होके दो ना होके मैं समझता हूँ जो कि इस चीज को consider करने कोई भी स्टंड के इस चीज को attempt करता है then I hope कि वो इस चीज को अपने accordingly खुद रियलाइज करेगा कि मैस को as typical mood में ना ले जाके एक easiest movement में ले जाके करेगा then he can handle all 80 on 80 और same concept में 12600 बोर्स के लिए भी कहोंगा कि how they can achieve 100 on 100 procedure सब के लिए same है contents की बात है that is a little bit different that is based on 100 marks और बाकी जो tips for revision part है that is totally related from 10th and 12th that is not a difference there is no difference between 10th for preparation and for 12th preparation so guys I hope you can consider all my thoughts and you can share my view with your own and hope कि आप सब अच्छा करेंगे सब कोडो and wish you all the best to all of you चार चार करेंगे.